हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे बच्चे? आई होप आप सभी बहुत बढ़िया होंगे एंड बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं। देखिए बेटा, हमने एक साथ मिलकर के एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया और अब यहाँ पे बारी आती है सेकंड चैप्टर स्टार्ट करने की। A lengthy chapter but very very important, चाहे आप इसको बोर्ड्स की बात करें या नीट की बात करें। ये चैप्टर बेटा Biological Classification आपका बात करता है कुछ चीजों पे, जैसे कि आ, अब हमने इतने सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स पढ़ लिए तरी तरीके के, आप बहुत कुछ पढ़ चुके हैं। आप बेटा जानते हैं कि प्लांट्स भी बहुत सारे होते हैं, एनिमल्स भी बहुत सारे होते हैं, देन बैक्टीरिया, फंजाई, बहुत तरीके के ऑर्गेनिजम्स हैं। और हमने ये भी देखा था पहले नंबर वाले चैप्टर में कि बेटा क्लासिफाई करना बड़ा जरूरी है। अगर हम क्लासिफाई नहीं करेंगे तो ऐसा भसड़ तो नहीं मचा सकते। सो, यहाँ पे ये चैप्टर बात करता है कि सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को ऑन व्हाट बेसिस हम क्लासिफाई करेंगे, और इस तरीके से हमने यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरीज बनाई, अलग-अलग बनाई, और उन कैटेगरीज को फिर हमें थोड़ा-थोड़ा पढ़ना है। कुछ कैटेगरीज को हम डिटेल में पढ़ेंगे, जैसे बैक्टीरिया वाली, फंजाई वाली, प्रोटिस्टा, और कोई चीज जो हम डिटेल में पढ़ेंगे एनिमल किंगडम में और प्लांट किंगडम में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। तो मैं शिवांगी शर्मा आज फिर आप लोगों के साथ एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रही हूँ। बेटा इस चैप्टर में ये सारी चीजें हमको करनी है। सबसे पहली जो चीज जो हम आज से यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं, that is biological classification and kingdom classification. अब ये क्या होता है? सो देखिए बेटा, हमने क्या चीज देखी थी कि मान लो मेरी क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, मतलब क्लास में क्या, मान लो जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं सारे एक जगह आ जाए, तो मैं क्या एकदम से आकर के कुछ भी तो नहीं पढ़ाऊंगी। मुझे उन्हें क्लासिफाई करना होगा, उन्हें अलग-अलग ग्रुप्स में बांटना होगा, क्लास वाइज, सब्जेक्ट्स वाइज बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, एंड देन बेटा उसके बाद मैं उनको पढ़ाऊंगी। द पॉइंट इज कि इस दुनिया में, इस धरती पे इतने सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, इतने तरी तरीके के लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं कि बहुत ज़रूरी हो जाता है इसको क्लासिफाई करना। अगर आपको याद हो, हमने कैरोलस लिनानियस की एक चीज पढ़ी थी कि कीप स्पॉट क्लीन और फैमिली गेट सिक, जहां पे हमने पढ़ा था किंगडम, फाइलम, क्लास, ऑर्डर family, genus and species, ये सारी चीजें हमने देखी थी। तो हमने बोला कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होंगे उनको इन सात कैटेगरी के हिसाब से बांट देना। यानी इसका मतलब ये नहीं है कि सबको इस अलग-अलग कैटेगरी में डाल दिया, इसका मतलब ये होता है कि इन सारे के सारों को हमने पहले तो किंगडम में बांटा। तो मान लो जैसे मैंने सारे एनिमल्स को एक किंगडम में डाल दिया, जैसे हमने सारे प्लांट्स को एक किंगडम में डाल दिया। अब उन एनिमल्स के अंदर फाइलम भी होगा, तो जैसे एनिमल्स में बहुत सारे फाइलम है, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, प्लैटीहेलमिन्थिस, एस्केलमिन्थिस, उसके अंदर क्लास भी होती है, उसके अंदर ऑर्डर भी होता है, फिर उसमें फैमिली भी होती है, फिर जीनस होता है, जीनस में भी अलग-अलग स्पीशीज होती है, टाइगर, पैंथर, आपका लायन, ये सारे के सारे पैंथर आते, लेकिन सब अलग दिखते हैं तो अलग-अलग स्पीशीज थी। तो यहाँ पे हमने ये चीज डिस्कस की थी। This was the classification. और हम ये क्लासिफाई कैसे करते हैं? On the basis of similarities and differences. तो हम बेटा on the basis of similarities और डिफरेंसेस के बेसिस पे ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करते हैं। नाउ अब यहाँ पे बात आती है कि हमने फाइनली इनको कैसे क्लासिफाई किया हुआ है। कौन है मेरे वो सारे एनिमल्स, कौन है मेरे वो सारे प्लांट्स, मैंने कैसे कैसे उनको कैटेगराइज किया है, किस बेसिस पे मैंने उनको किंगडम में क्लासिफाई किया। अब मैंने नहीं किया तो किसने किया, तो कौन थे वो साइंटिस्ट जो शुरू से इनको क्लासिफाई करते आ रहे थे। ये अब हम आज की क्लास में इसी को पढ़ने जा रहे हैं। देखिए बेटा, there are certain need for classification. ये सेम स्लाइड हमने चैप्टर नंबर वन में देखी थी, तो इसको मैं डिटेल में नहीं समझाऊँगी। The need for classification, क्यों आखिर करना है क्लासिफाई? तो हमको करना है ताकि हमें एक आइडिया मिल सके डाइवर्सिटी कितने तरीके के ऑर्गेनिज्म है। हमने बेटा एक, हमें एक आइडिया लग जाता है कि कौन किसके बाद आया, कौन किससे कितना रिलेटेड है, क्या किसी का ओरिजिन रहा होगा। हमें बेटा एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप के बारे में पता लगता है। अगर मैं किसी एक मेंबर के बारे में स्टडी करती हूँ और बाकी का मुझे अक्षर तक नहीं पता, पहले लेटर भी नहीं पता, तो मैं फिर भी उन सब के बारे में जान सकती हूँ। मैं बेटा इनको यूज कर सकती हूँ एग्रीकल्चर, अलग-अलग मेडिसिनल फील्ड्स में, इन सारी जगह पे। Now the point is how, कितने तरीके के क्लासिफिकेशन सिस्टम होते हैं। मतलब पहले तो आपको मैंने बोला कि क्लासिफाई करना है, दूसरी चीज आती है आप कैसे क्लासिफाई करोगे। अब आपने ऐसे थोड़ी बोला सारी शिवांगी एक लाइन लगा लो, सारे आशु सर, आशु जैसे नाम वाले आ जाओ, सारे उज्ज्वला मैम वाले नाम वाले आ जाओ, सारे तान्या मैम वाले नाम वाले आ जाओ, ऐसा तो नहीं होता। या आपने बोला इस उम्र के इधर आ जाओ, इस एज के इधर आ जाओ, नहीं, सारे इंसान एक तरफ आ जाओ। इंसान में आप रिलीजन वाइज बांटते हो या आप हाइट वाइज बांटोगे या आप अलग अलग, मतलब यू नीड टू डिसाइड कि आप किस बेसिस पे उनको क्लासिफाई करोगे। पहली क्लासिफिकेशन जो होती है वो आपकी जो पहले की जाती थी बहुत ही बेसिक लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन होती थी। सो देखिए बेटा, अब अगर मैं यहाँ पे क्लासिफिकेशन की बात करूं, सो जो ओल्ड तरीका था क्लासिफाई करने का, पुराना तरीका, यानी पहले के जो साइंटिस्ट करते थे वो बहुत ही ऊपर ऊपर से क्लासिफाई करते थे कि अच्छा अच्छा हाइट से नाप लो, लो हाइट वाइज बांट दो। उनको ये मतलब नहीं है कि अच्छा कौन कौन सी फैमिली से आया है, तो किसका डीएनए में कुछ चेंजेस हैं, किसकी फैमिली में कोई एक पर्टिकुलर डिजीज है जो पास हो रही है मैं उसको अलग करूं, जिसके में कोई पर्टिकुलर ट्रेट है जो बाकी में नहीं है मैं उसको अलग करूं। सो, यहाँ पे बेटा पहले हम क्लासिफिकेशन बहुत ही जनरल तरीके से करते थे कि जो प्लांट लंबा है, जो प्लांट छोटा है, उसको अलग अलग कैटेगरी में बांट दिया, जो एनिमल उड़ सकता है, जो चलता है, उसको अलग अलग कैटेगरी में बांट दिया। तो ओल्ड तरीका बेटा मॉर्फोलॉजिकल बेसिस था। मॉर्फोलॉजिकल का मतलब होता है जब हम एक्सटर्नल फीचर्स की बात कर रहे हैं, मतलब हम ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहे। लेकिन अब जो तरीका होता है, न्यू तरीका होता है, तो यहाँ पे हम एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर्स भी देखते हैं, मॉर्फोलॉजी तो देखते हैं, मतलब बाहरी स्ट्रक्चर देखते हैं, हम बेटा उनके इंटरनल स्ट्रक्चर को भी स्टडी करते हैं, यानी कि उनकी एनाटॉमी को भी स्टडी करते हैं। हम बेटा उनके अंदर ये भी देखेंगे कि इनका रिप्रोडक्शन कैसा होता है, उनकी बॉडी की फिजियोलॉजी कैसी है, मतलब वो काम कैसे कैसे करते हैं। ये सारी चीजों को नजरअंदाज नहीं करके इन सभी चीजों को देख समझ करके फिर हम क्लासिफाई करते हैं। Now based on these method there are three types of classification system. तो क्लासिफाई करने से पहले हम यहाँ पे तीन सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। वैसे तो ये आपका टॉपिक NCERT के अकॉर्डिंग प्लांट किंगडम में है, लेकिन मुझे नहीं लगता ये हमें वहां पे ही पढ़ना चाहिए, इसको हमें इधर ही पढ़ना चाहिए जब हम आज ही क्लासिफाई कर रहे हैं। सो देखिए बेटा, तीन तरीके के क्लासिफिकेशन होते हैं। सबसे पहला जो पहले के साइंटिस्ट करते थे, यानी पुराना तरीका होगा। So this was the artificial classification system. ये सिस्टम बेटा बेस था कुछ जनरल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक के बेस पे, कौन कैसे रहता है, उड़ता है नहीं है, हैबिट, उसके हैबिटेट के बेसिस पे हम इसको क्लासिफाई करते थे। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने बोल दिया ऐसे प्लांट जिसमें फ्लावर आता है जिसमें नहीं आता, हमने बोल दिया अनाइमा इनाइमा, तो ये बेटा कैरोलस लिनानियस ने किया था।
अनाइमा बोले तो ऐसे एनिमल जिनमें आरबीसी नहीं है, और इनाइमा बोले तो ऐसे जिसमें है। देखिए बड़ा सिंपल है, एनिमल जिसका लाल खून आता है, रेड ब्लड सेल्स हैं, उसको बोल दिया इनाइमा, और जिसमें ऐसा नहीं है उसको बोल दिया अनाइमा। ऐसे कैटेगरी में मैंने बांट दिया, मैंने बांट दिया। जैसे प्लाइनी ने, this is the name of the scientist, Pliny ने क्या किया, फ्लाइटेड एनिमल्स जो उड़ सकते हैं और जो नहीं उड़ सकते ना। अब ये आज भी हम इस तरीके से क्लासिफाई क्यों नहीं करते, क्यों इसको एक बहुत ही लल्लू तरीका मानते हैं, वाई? बिकॉज बेटा यहाँ पे हम बहुत ही लिमिटेड कैरेक्टर्स की बात कर रहे हैं, बहुत ही कम कैरेक्टर्स लिए हैं। आपने सारे उड़ने वाले एनिमल्स एक तरफ कर दिए, वी नेवर नो उस उड़ने वाले में क्या पता कोई अंडे देता हो और कोई बर्थ देता हो। मैमल्स भी उड़ता है, बैट इज अ मैमल, लेकिन पिजन इज अ बर्ड, वो एव्स के अंदर आता है। ये दोनों बहुत अलग होते हैं एक दूसरे से। आपने फाइलोजेनेटिक मतलब एवोल्यूशनरी हिस्ट्री को नहीं समझा, दोनों में क्या रिलेशन है। भाई चिंपैंजीज और एनिमल्स में बहुत सिमिलैरिटी है, मतलब ह्यूमंस और चिंपैंजीज में बहुत सिमिलैरिटी है, मंकीज में सिमिलैरिटी है। बेटा डॉग और कैट अलग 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 फैमिलीज में डाला था, तो आपको एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को भी देखना होता है, लेकिन आए दोनों एक ही जगह से हैं। हम सारे मैमल्स कहीं ना कहीं एक ही जगह से आए हैं, क्योंकि हम सारे लोग बर्थ देते हैं। सो यहाँ पे एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को नोटिस नहीं किया गया। हैबिट्स और हैबिटेट के बेसिस पे बात करते हैं, जो तो बेटा समय के साथ बदलती ही रहती है। नाउ इसके अकॉर्डिंग एरिस्टोटल ने सबसे पहले यहाँ पे क्लासिफाई किया था। बेटा आई एम सो सॉरी, हमने यहाँ पे ये नाम गलत लिख दिया। एक्चुअली कैरोलस लिनानियस ने सबसे पहली क्लासिफिकेशन की थी, अ, जो कि उन्होंने किंगडम जब वर्ड का इस्तेमाल यहाँ पे हम पढ़ेंगे तब वो कैरोलस लिनानियस था, बट अभी उस तरीके से क्लासिफिकेशन शुरू नहीं हुई। So this person was Aristotle. So ये भावनाओं में बह गई मैं थोड़ी सी और मैंने इसको कैरोलस लिनानियस लिख दिया। अब जब भावनाओं में बह गए और गलती सुधार रहे हैं तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखेंगे जो नीट में पूछा जाता है। बेटा Aristotle was the first person जिन्होंने साइंटिफिक तरीके से क्लासिफाई किया। इन्होंने फर्स्ट साइंटिफिक क्लासिफिकेशन दी बेटा। जब मैं कहती हूँ सबसे पहली साइंटिफिक क्लासिफिकेशन, यानी साइंटिफिक बेसिस पे सबसे पहले, यानी कुछ तो कैरेक्टर आप स्टडी कर रहे हो, तुक्के नहीं मारे, साइंटिफिक तरीके से आरबीसी ही सही, कुछ तो समझा। सो एरिस्टोटल ने अनाइमा इनाइमा माना था। सो ये बेटा एरिस्टोटल ने प्लांट्स और एनिमल्स को जिस तरीके से क्लासिफाई किया, ये एक Artificial System of Classification था। अनाइमा इनाइमा बांटा, प्लांट्स को उन्होंने टॉल प्लांट्स में बांटा, जिसको उन्होंने ट्रीज कह दिया, शॉर्ट वाले को उन्होंने हर्ब्स कह दिया, जो थोड़े मीडियम हाइट के हैं उसको उन्होंने श्रब्स कह दिया। ना अब जरूरत थी, सो यहाँ पे हमें कहानी पढ़ रहे हैं और ये पूरा लेक्चर एक कहानी की तरह है बेटा, और इस कहानी को ध्यान से सुनिए। अब यहाँ पे जरूरत है एक नए क्लासिफिकेशन सिस्टम की, मतलब आपको और भी चीजों के हिसाब से क्लासिफिकेशन करना होगा। ये मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स, ये रैंडम हैबिट हैबिटेट, ये कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। नाउ आपको और चीजों के अंदर जाना पड़ेगा। So natural system of classification बेटा टेक्सोनॉमिक कैरेक्टर्स में आता है, और यहां से अब स्टार्ट होती है कैरोलस लिनानियस की कहानी। कैरोलस लिनानियस ने टेक्सोनॉमी की बात की थी। टेक्सोनॉमी की जब हम बात करते हैं तो हम किसी को नाम, किसी को कैटेगरीज में बांटते हैं, तो आप बेस्ड ऑन सर्टेन कैरेक्टर्स ही देंगे, ऐसे कैरेक्टर्स जो कि नोन है, डिस्क्राइब है और जिनके बारे में हम बहुत कुछ पढ़ चुके हैं। सो वो टेक्सोनॉमिक कैरेक्टर्स का यहाँ पे यूटिलाइजेशन होता है। ये बेटा कांस्टेंट कैरेक्टर क्यों यूज करता है, यानी ऐसे कैरेक्टर्स जो वक्त के साथ बदलते नहीं है, ठीक है, जो जिंदगी भर साथ निभाते हैं एक अच्छे दोस्त की तरह, उस दोस्त की तरह नहीं जो समय के साथ बदलता रहता है, वो दोस्त दोस्त नहीं है। ऐसे कैरेक्टर्स का उन्होंने यूज किया जो सच्चे दोस्त हैं, जैसे कि रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स, साइटोकेमिस्ट्री, साइटो बोले तो सेल और उसके अंदर वाले केमिकल सब्सटेंसेस, उन सब चीजों को, फिजियोलॉजी जैसे लाइफ के प्रोसेस, रेस्पिरेशन, रिप्रोडक्शन, ये सारी चीजें, ऑन्टोजेनी, ऑन्टोजेनी का मतलब होता है हमारी बॉडी कैसे डेवलप होती है, डेवलपमेंट ऑफ ऑर्गन, टिश्यूज, ये सारी चीजें, एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर यानी कि अब इंटरनल स्ट्रक्चर्स को भी देखा जा रहा था। सबसे बढ़िया बात यह है कि अब इन सारे कैरेक्टर्स के बेसिस पे आप मैक्सिमम सिमिलैरिटीज और डिसिमिलैरिटीज पता लगा सकते हो। भाई अगर आपने एक ही कैरेक्टर ले लिया कौन-कौन उड़ते हैं, तब तो भैया उसमें सारे ही आ गए ना, लेकिन उन उड़ने वालों में से भी तो आपको चुनना होगा। सो यहाँ पे अब आप सिमिलैरिटी डिसिमिलैरिटीज पता कर सकते हो। सबसे बढ़िया बात यह है कि ये बेस तो नहीं है एवोल्यूशनरी हिस्ट्री में, बट ये इंडिकेट करता है एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को। सो बेटा इंडिकेट वर्ड का मतलब समझिए कि जब आपने कैटेगरी में बांट दिया तो यहां से आपको एक आइडिया लग गया कि यार दो लोगों में इतनी सारी समानताएं, जरूर इनका पूर्वज सेम होगा, ये एक ही जगह से आ रहे हैं। सो यहां से एक इंडिकेशन मिलता है एक एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप का।
फॉर एग्जाम्पल जैसे कि जॉन रे ने डाइकॉट्स और मोनोकॉट्स को क्लासिफाई किया था। तो डाइकॉट्स क्या होते हैं? जैसे मटर का दाना दो में खुल जाता है, राजमा का दाना दो में खुल जाता है, तो जिसमें दो सीड के लीव्स हो। मोनोकॉट जैसे मकई का दाना, गेहूं का दाना, चावल का टुकड़ा, वो तो दो में नहीं खुलता, वो एक कोटिलेडन का होता है, तो वो सारे मोनोकॉट्स होते हैं। तो उन्होंने इंटरनल स्ट्रक्चर बहुत सारी चीजों पे डाइकॉट्स और मोनोकॉट्स को बांटा। अब इससे समझ के मुझे इनका एवोल्यूशन भी समझ में आ सकता है कि अगर मैं इसको डिटेल में स्टडी करूंगी इन सारी चीजों को, तो मैं ये भी अनुमान लगा सकती हूँ कि कौन पहले आया होगा, समय के साथ मोनोकॉट्स पहले आए होंगे कि डाइकॉट्स पहले आए होंगे। बेंथम और हुकर की जो क्लासिफिकेशन है जो हम प्लांट किंगडम में पढ़ेंगे, वो भी एक Natural System of Classification है। सुना, अब क्योंकि ये इतनी बढ़िया क्लासिफिकेशन है और ये हमें एक एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप का अनुमान लगाने में मदद करती है, सो यहाँ पे बेटा तीसरा System of Classification होता है, that is phylogenetic system. अब बच्चे मुझसे पूछते हैं मैम आगे के जो सारे क्लासिफिकेशन है वो किस टाइप की है? बेटा एक चीज को याद रखिए, जो शुरुआत का एरिस्टोटल का था that was only the artificial, उसके बाद सारे ये दोनों तरीके के सिस्टम्स को मिला करके बनाते हैं। फाइलोजेनेटिक बेटा basis on the evolutionary relationship. जब डार्विन ने भी नेचुरल सिलेक्शन की बात की थी, एवोल्यूशन की बात की थी, सो बेटा यहाँ पे ये सारी चीजों को नजरअंदाज ना करते हुए इस चीज को भी हमें क्लासिफिकेशन में सोचना होगा। एक चीज मैं आपको बताती हूँ, ऑस्ट्रेलिया में ही क्यों कंगारू मिलते हैं कहीं और नहीं? क्योंकि ऐसे एनिमल्स तो पहले तो एक ही लैंड था, पैंजिया था, आज जाकर के ऑस्ट्रेलिया, एशिया, साउथ अमेरिका ये सब अलग हुआ है। तो आपका पैंजिया लैंड तो शुरू में एक ही थी, अब कुछ एनिमल्स एक जगह पे रहते थे, अलग-अलग लोग बट गए। वहां के एनिमल्स, वहां पे जो मार्सुपियल्स, कंगारू, वो वहां पे सेटल हो गए और अपने यहाँ पे वैसे वाले मैमल सेटल हो, मतलब प्राइमेट्स वाले सेटल हो गए, जो वहां पे हमको कंगारू वाले मार्सुपियल्स नहीं देखने को मिलते, कहाँ पे एशिया में नहीं देखने को मिलते, ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलते। हो सकता है, हो सकता है क्या है ही, एशिया में भी बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जो ऑस्ट्रेलिया में देखने को नहीं मिलता। तो ये समय के साथ एक दूसरे से अलग भी हो गए, बहुत सारे वहीं पे एवोल्यूशन हो गया और बनते गए। वो चीज़ अब दूसरी जगह नहीं मिली क्योंकि वहां पे वो एनिमल प्रेजेंट नहीं था, तो उसमें और एडवांसमेंट नहीं आई। तो इस तरीके से अलग-अलग जगह पे अलग-अलग एनिमल्स मिलता है, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सी चीजें हमें ये अनुमान लगाने में मदद करती है कि ये सब एक ही जगह से आया है और कहाँ से आया होगा।
एंगलर और प्रांटल ने बेटा जो क्लासिफिकेशन दी थी वो कहते थे कि flowering plants are arrange according to increasing complexity of morphology, कि जैसे जैसे यहाँ पे फ्लावरिंग प्लांट की मॉर्फोलॉजी एक कॉम्प्लेक्स होती जा रही है, फ्लावर वाला, अब देखिए शुरू में अगर मैं एल्गी की बात करूँ, एल्गी तो में कुछ था ही नहीं, एल्गी में ना फ्लावर था, ना लीफ था, ना रूट था, ना स्टेम था, कुछ भी नहीं था। लेकिन उसके बाद ब्रायोफाइट आए जिसमें लीफ जैसे स्ट्रक्चर आए, फिर टेरिडोफाइट आया जिसमें प्रॉपर लीफ आया, फिर आपके जिम्नोस्पर्म आए, फिर एंजियोस्पर्म, और आज एंजियोस्पर्म में तो न जाने कैसे कैसे प्लांट्स एंड एनिमल्स देखने को मिलते हैं। तो ये सारी चीजें बेटा एक एक करके एक एक करके आपके नए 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 प्लांट्स और कॉम्प्लेक्स प्लांट्स आते गए। तो वो इस तरीके से बातें कहते हैं। ये मानते हैं बेटा जो मोनोकॉट्स होंगे वो प्रिमिटिव होंगे, तो इनको लगता है मोनोकॉट सिंपल था, एक ही कोटिलिडन था, डायकॉट में दो कोटिलिडन है तो जरूर कॉम्प्लेक्स वाली चीज बाद में आई होगी, तो मोनोकॉट्स के बाद डायकॉट्स आए होंगे। वैसे ऐसा है नहीं, बट ये ऐसा सोचते थे बेस्ड ऑन दिस क्लासिफिकेशन ना। अब क्योंकि बहुत बात हो गई कि क्लासिफाई कैसे करना है, तो अब यहाँ पे असली बात करते हैं कि कौन-कौन से तरीकों की क्लासिफिकेशन हुई है। चलिए देखिए बेटा, क्लासिफिकेशन सबसे पहले स्टार्ट की थी एरिस्टोटल ने, तो यहाँ से हमारी कहानी शुरू होती है। बहुत सी चीजों को आप पहले से भी जानते हैं, उन सारी प्री इंफॉर्मेशन को यहाँ पे यूज करिएगा। Aristotle was the first person, वो पहला इंसान जिन्होंने सबसे पहले साइंटिफिक प्रोसीजर से क्लासिफिकेशन किया था। एरिस्टोटल, मैं फिर से लिख देती हूँ, फर्स्ट साइंटिफिक प्रोसीजर था बेटा। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो उन्होंने प्लांट्स में कैसे बांटा, श्रब्स वगैरह, उन्होंने एनिमल्स में एयर ड्वेलर्स जो हवा में उड़ते हैं, लैंड ड्वेलर जो लैंड में चलते हैं, वाटर ड्वेलर जो पानी में तैरते हैं, इस तरीके से बांटा हैबिटेट के बेसिस पे। अब ये तो एक्सेप्ट नहीं हुआ। सोचिए अगर आज भी हम एनिमल्स के बारे में इतना ही जानते हैं, अगर हम बोलते हैं यार तीन ही तरीके के एनिमल्स होते हैं, जो उड़ते हैं, जो चलते हैं और जो आपके तैरते हैं। लेकिन जो लोग चलते हैं, चिंपैंजी भी लैंड में है, ह्यूमन भी लैंड में है, एलिफेंट भी लैंड में है, कीड़े मकोड़े भी लैंड में है, क्या हम सारे एक जैसे हैं? हम सब में कोई समय ना, बहुत तो में तो सम-, समानताएँ नहीं है, बहुत सी अलग-अलग चीज, मतलब कुछ तो समानताएँ होंगी क्योंकि सारे एनिमल्स हैं, बट बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। आप इन सबको कैसे एक साथ पढ़ सकते हो? तो ये जो इनकी क्लासिफिकेशन थी ये रिजेक्ट हो गई और साइंटिस्ट बाद में आए और उन्होंने दूसरे क्लासिफिकेशन लेकर के आए। सबसे यहाँ पे चीज एक चीज थी बेटा, बैक्टीरिया का, फंजाई का कोई यहाँ पे जिक्र नहीं था। There was no notice not talked about. अब इसमें इनकी गलती नहीं है, उस समय पे इतने अच्छे अच्छे इन, अ, माइक्रोस्कोप्स वगैरह ये सब नहीं थे ताकि इन बैक्टीरिया फंजाई को अच्छे से स्टडी किया जा सके। सो ये सब आपके यहाँ पे कंसिडर नहीं थे। दूसरी चीज बेटा, कुछ एनिमल्स ऐसे भी थे जिनको एक ही नाम अलग-अलग नाम से जाना जाता था। जैसे प्यूमा कोई बोलता है, कोई प्यूमा कैटामाउंट कहता है, कोई माउंटेन लायन कहता है, अलग-अलग नाम से ये जाना है। तो ये माउंटेन लायन भी इस नाम से भी जाना जाता है। नेम्स बहुत ही कंफ्यूजिंग थे। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, आप कहते हैं जेली फिश, तो जेली फिश ऐसा लगता है अब ये मछली होगी, लेकिन मतलब मछली अब कैसी हुई, तैरने वाली हो गई, लेकिन ये एनिमल, एनिमल भी तो मछली होती है। कुछ अनुमान नहीं लगा पा रहे थे कि कौन सा किसमें आएगा। सी हॉर्स, सी हॉर्स से ऐसा लगता है जैसे लैंड में चलेगा, लेकिन बेटा ये भी मरीन एनिमल है। सी कुकुम्बर ऐसा लगता है जैसे कोई प्लांट है, लेकिन इसका नाम की वजह से, लेकिन ये एक्चुअली अगेन एक एनिमल है। तो नेम्स बेटा बहुत ज्यादा मिसलीडिंग थे, नेम बहुत ज्यादा यहाँ पे मिसलीड कर रहे थे। सो, अब यहाँ पे बारी आती है एक और नए क्लासिफिकेशन सिस्टम की, और उसके बाद आए यहाँ पे क्लासिफिकेशन सिस्टम लेकर के सबसे पहले दो किंगडम में उन्होंने बांटा। किंगडम वर्ड यहीं से बेटा आया, and that was Carolus Linnaeus. So kingdom word तो यही लेकर के आए थे। सो कैरोलस लिनानियस ने बेटा दो किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया, यानी उन्होंने सभी के सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनको दो कैटेगरीज में बांट दिया, दो किंगडम में बांट दिया। एक को कह दिया प्लांट, एक को कह दिया एनिमल। अब आप सोचेंगे मैम फंजाई ये सारी चीजें कहाँ पे जाएगा, तो ये सारी चीजें उन्होंने प्लांट्स के अंदर ही डालते रहे। सो देखिए बेटा, अब अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ, सो प्लांट और एनिमल्स को उन्होंने किस बेसिस पे देखा कि भाई प्लांट लोकोमोशन नहीं कर सकते, मतलब चल नहीं कर सकते, लेकिन एनिमल चल सकते हैं। प्लांट्स के अंदर कोई ऐसा सेंस ऑर्गन नहीं होता, नर्वस सिस्टम नहीं होता, और उनका जो स्टिमुलाई की तरफ रिस्पॉन्स होता है वो स्लो होता है, एनिमल्स में तेज होता है, तो बेटा उसको अलग कैटेगरी में बांट दिया। प्लांट्स के अंदर ग्रोथ अनलिमिटेड होती है, होती रहती है, वहां पे लिमिटेड होती है। प्लांट बेटा खाना नहीं खाता, एनिमल खाना खाता है, क्योंकि प्लांट अपना खाना खुद बना सकता है, तो वो खाता नहीं है किसी और को। प्लांट के अंदर सेल वॉल होती है, एनिमल के अंदर सेल वॉल नहीं होती, तो जिसके अंदर सेल वॉल है, बैक्टीरिया, फंजाई, सारा का सारा इसी में घुसा हुआ था। कॉन्ट्रैक्टाइल सिस्टम यानी मसल वगैरह का ऐसा कॉन्ट्रैक्शन प्लांट भी देखने को नहीं मिलता, एनिमल में देखने को मिलता है। सो, इस बेसिस पे यहाँ पे इन्होंने ये दो कैटेगरीज में सभी के सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को डाल दिया।
बट नाउ क्या ये एक्सेप्ट हुआ? एब्सोल्युटली नॉट। देखिए बेटा, सबसे पहली चीज, some organism show both features of plants and animals. कई सारे ऐसे एनिमल्स थे जो दोनों के फीचर्स दिखाता है। जैसे इसको देखिए बेटा, दिस इज यूग्लीना। अगर मैं यूग्लीना की बात करती हूँ तो ये बेटा क्या करता है, फोटोसिंथेसिस कर सकता है और बेटा ये लोकोमोशन भी कर सकता है। और अगर इसके पास धूप नहीं आएगी ना तो और खाना नहीं बना पा रहा, तो बेटा ये हेट्रोट्रॉफिक भी हो जाता है, ये किसी को खा भी लेता है। अब आप बताओ, एनिमल की तरह हेट्रोट्रॉफिक और लोकोमोशन, प्लांट्स की तरह फोटोसिंथेसिस, तो भाई किस कैटेगरी में डालोगे, प्लांट्स में कि एनिमल में? ये बच्चे क्या हैं? These are sponges. स्पॉन्जेस की अगर मैं बात करूं तो कहने को तो ये एनिमल है, आज हमको पता है। अब अगर आप देखेंगे ये ऑटोट्रॉफिक तो नहीं होते, ये अपना खाना खुद तो नहीं बना सकते, तो ये एनिमल होता है। लेकिन प्लांट की तरह ये लोकोमोशन नहीं करते, ये चल फिर नहीं सकते। तो अब आप इसको एनिमल कहोगे कि प्लांट कहोगे? फंजाई का भी ऐसा हिसाब किताब है, फंजाई हेट्रोट्रॉफिक होते हैं, मूव नहीं कर सकते, इनमें भी कोई कोई चीजें होती हैं, कोई कॉन्ट्रैक्टाइल सिस्टम नहीं होता इनके लाइक एनिमल्स की तरह। सो आप किस बेसिस पे इसको आपने डिस्क्राइब किया? दूसरी चीज, ये बेटा प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को डिफाइन नहीं करता। एक सिंपल सी चीज आप क्लास नाइन से पढ़ते आ रहे हैं, प्रोकैरियोटिक सेल वो होता है जिसमें न्यूक्लियस वेल डिफाइंड नहीं होता, जिसके न्यूक्लियस को हम न्यूक्लियोइड कहते हैं, जिसके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज नहीं होता, कोई क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सब कुछ इसके पास नहीं होता। यूकैरियोट के अंदर ये सारी चीजें होती हैं। तो दो सेल आपस में कितना अलग है, और हमने क्या किया, इन सारी कैटेगरी को एक साथ ही डाला हुआ था। यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर को भी हमने एक साथ डाल दिया, हमने यूग्लिना, हमने स्पॉन्जेस, दोनों को सेम कैटेगरी में डाल दिया। भाई ये यूनिसेलुलर होता है, ये मल्टीसेलुलर होता है। हमने फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक को एक कैटेगरी में डाला है। सो कुल मिला करके यहाँ पे ये Kingdom Classification भी रिजेक्ट हो गया। एंड अब यहाँ पे बात आती है एक नई चीज को जोड़ने की। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा। There was a person Ernst Haeckel, जिन्होंने टर्म दिया प्रोटिस्टा, और ये प्रोटिस्टा के अंदर उन्होंने अब जो सिंपल ऑर्गेनिज्म थे उसको डालने की कोशिश करी। तो इन्होंने यही टर्म प्रोटिस्टा दिया, तीन किंगडम में उन्होंने बांटा, प्रोटिस्टा, प्लांटे और एनिमेलिया। एनिमेलिया सिंपल था, उसमें सारे के सारे एनिमल्स थे, वर्टिब्रेट भी यानी जिसमें वर्टिब्रल कॉलम होता है, और नॉन वर्टिब्रेट भी। प्लांटे के अंदर उन्होंने सारे प्लांट जैसी चीजों को भी डाला। बट यहीं पे अगर मैं प्रोटिस्टा की बात करूं, इसमें तो न जाने क्या क्या बसट दिया उन्होंने, इसमें क्या क्या उन्होंने बसट मचा दी बेटा। फंजाई को भी इसी में डाल दिया, हेटेरोट्रॉफिक, एल्गी को भी इसी में डाल दिया, ऑटोट्रॉफिक, बैक्टीरिया को भी इसी में डाल दिया, प्रोटोजोन्स, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक को भी इसी में डाल दिया, बैक्टीरिया प्रोकैरियोटिक है, इस सबको एक साथ डाल रखा है। तो यहाँ पे भी कहाँ सॉल्व हुई प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक वाला इशू। अब दूसरी चीज इन्होंने क्या बोला, जिसमें या तो एक सेल है या जिसमें बहुत सारे सेल हैं लेकिन प्रॉपर टिश्यू नहीं बना है, तो इनको इन सबको एक साथ डाल दो। और इस तरीके से उन्होंने सारा का सारा ये सब सामान आपका प्रोटिस्टा में डाल दिया। जैसे हम घर पे करते हैं ना, जब सफाई होती है, जब मेहमान आने वाले होते हैं तो कोई घर पे आने बोलता है, मम्मी कहती है जल्दी से कमरा साफ करो, तो हम क्या करते हैं, हम सफाई नहीं करते, हम क्या करते हैं, हमने यहाँ से सामान उठाया, एक ड्रॉर खोला, यहाँ पे डाल दिया, नीचे कूड़ा पड़ा है बेड के नीचे मार दिया, और क्या करते हैं, यहाँ से कपड़े उठाए एज इट इज अलमारी में घुसा दिया, जो एक्स्ट्रा सामान दिख रहा है सारा ड्रॉर के अंदर। भाई आपने सफाई क्या की, अब बाद में आप उसको ढूंढोगे कौन सी चीज मैंने कहाँ रखी थी, आपने तो सुलटाया है। यहाँ पे भी अभी सुलटाया ही गया, क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी अभी बहुत सारी कमियां थी। वो क्या कमियां थी बेटा? सबसे पहला, मल्टी सेलुलर और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में फिर भी कोई भेद नहीं किया, सबको एक साथ डाल दिया गया। फंजाई और बैक्टीरिया आपस में कितने अलग होते हैं, बैक्टीरिया प्रोकैरियोट, फंजाई आपका यूकैरियोट, आपने उसको सेम कैटेगरी में डाल रखा है। तो अगेन बेटा ये भी क्लासिफिकेशन एक्सेप्ट नहीं हुई। और तब आती है हमारे कोपलैंड। अब कोपलैंड क्या कहते हैं, वो कहते हैं यार बहुत ही दिमाग खराब हो रखा है, ये क्या है कि सारे के सारे तुम्हारे एक ही किंगडम में जा रहे हैं। हमने क्या बोला था उसको, प्रोटिस्टा किंगडम बोला था, और ये हर जगह ये बैक्टीरिया क्यों इतना दुखी कर रहा है, क्या चक्कर है ये प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक का। तो इन्होंने इन चीजों को समझा और गहराई से सोचा और आसानी से कह दिया इसको अलग कर दो। तो उन्होंने क्या किया, मोनेरा को बिल्कुल अलग कर दिया। तो जैसे बेटा प्रोटिस्टा बढ़िया चल रहा है, प्लांटे और एनिमेलिया तो बढ़िया चल रहा है, इसमें कोई ज्यादा हेरफदल नहीं करनी पड़ रही। प्लांटे में अभी भी प्लांट्स हैं, मल्टी सेलुलर और यूकैरियोट्स प्लांट्स हैं, एनिमेलिया में अभी भी मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक एनिमल है। प्रोटिस्टा के अंदर उन्होंने क्या किया, सारे के सारे सिंगल सेल यूकैरियोट्स को डाल दिया और मोनेरा में उन्होंने क्या किया, सारे के सारे प्रोकैरियोटिक को डाल दिया कि भाई ये बैक्टीरिया अगर इतना तबाही मचाया हुआ है तो उसको अलग डाल दो ना। तो उन्होंने क्या किया, इस बैक्टीरिया को, इसको प्रोकैरियोट को अलग ही किंगडम में बांट दिया। प्रोटिस्टा के साथ क्या किया, यहाँ पे सारा सिंगल आपका यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो कि यूकैरियोट है उसको डाल दिया। अब फंजाई कहाँ जाएगा? फंजाई तो आपका ना कि यूनिसेलुलर यूकैरियोट है, वो तो मल्टीसेलुलर भी होते हैं। बेटा वो प्लांट जैसा खाना तो नहीं बनाते, एनिमल जैसे भी नहीं होते। फंजाई तो वो डेड और डीके चीज पे लगता है, एनिमल्स तो बहुत तरीके से न्यूट्रिशन दिखाते हैं ना। यहाँ पे सबसे खतरनाक ड्रॉबैक यही था कि प्लांट और फंजाई की एनिम सॉरी एल्गी और फंजाई को एक ही कैटेगरी, एक ही कैटेगरी में प्लांटे के अंदर डाल दिया। सो अगेन बेटा यहाँ पे आपका प्लांट किंगडम बिगड़ गया। आपने दो तो सुधार दिए, लेकिन इसका क्या करोगे? सो यहाँ पे अब आता है एक और Kingdom Classification, एंड ये Kingdom Classification को ही हम आज सबसे ज्यादा फॉलो करते हैं, and that is the five kingdom classification given by R H Whittaker. R H Whittaker ने 1969 में बेटा उन्होंने फाइव Kingdom Classification दिया। उन्होंने बोला ठीक है, एक तो हमारा हो गया मोनेरा जिसमें हमने प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म डाल रखे हैं, ये बेटा यूनिसेलुलर होते हैं आपके, इनके पास कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है क्योंकि यू प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। इनके पास सेल वॉल अलग तरीके की होती है, हम पढ़ेंगे अगली क्लास में। इनके पास बेटा पेप्टिडोग्लाइकन का सेल वॉल होता है। ये कुछ ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं, हम आगे पढ़ेंगे, जैसे कि ब्लू ग्रीन एल्गे, तो वो खाना बना सकते हैं, लेकिन यू के प्रोकैरियोट्स होते हैं। ये उन्होंने मोनेरा किंगडम को फिक्स कर दिया। प्रोटिस्टा के अंदर बहुत सारे एनिमल्स हैं, अलग-अलग तरीके की अजीब सी चीजें हैं, कुछ प्लांट जैसा भी लगेगा, कुछ एनिमल जैसा भी लगेगा। लेकिन यहाँ पे सिंपल सी चीज क्या सोची कि यहाँ पे हम यूनिसेलुलर यूकैरियोट को डाल रखा है, बढ़िया है, जिसमें किसी में सेल वॉल है, किसी में नहीं भी है। बेटा अलग-अलग तरीके से कोई फोटोसिंथेसिस भी करता है, कोई हेटेरोट्रॉफिक भी है जो खाना खुद ना बना करके दूसरे पे डिपेंडेंट है। सारी जड़ थी फंजाई की, उसके बाद फंजाई प्लांटे में डाला हुआ था, अब उसको वहां से निकाल दो। इस फंजाई को यूकैरियोटिक फंजाई जिसके पास काइटिन का सेल वॉल होता है, मल्टी सेलुलर होते हैं लेकिन लूज होते हैं, हालांकि यूनिसेलुलर भी फंजाई एक होता है जिसको हम ईस्ट कहते हैं। इन सबको उन्होंने अलग से एक किंगडम में बांट दिया। प्लांट में रहने दिए यूकैरियोटिक प्लांट्स और एनिमल में तुम्हारे एनिमल्स। प्लांट्स में एल्गी, ब्रायोफाइट, ये सब आके प्लांट में आ गए।
सो इस तरीके से यहाँ पे फाइव Kingdom Classification आती है। बेटा NCERT में ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में यहाँ पे पूछा जाता है। देखिए बेटा आर एच विटेकर ने यहाँ पे जो हमारे फाइनली ये चीज एज इट इज आपको एमसीक्यू में पूछा जाता है नीट में, तो देखेंगे कौन कौन से वो पांच कैरेक्टर्स थे बेटा। एक तो हो गया हमारा सेल का स्ट्रक्चर, सेल का स्ट्रक्चर बोले तो वो यूकैरियोटिक है कि वो प्रोकैरियोटिक है। एक हमारी हो गई बॉडी की ऑर्गेनाइजेशन, कि अभी उसकी बॉडी के अंदर एक सेल है कि बहुत सारे सेल्स हैं। न्यूट्रिशन कैसा है, खाना खुद बना सकता है कि नहीं या दूसरे पे डिपेंडेंट है। रिप्रोडक्शन किस तरीके से दिखाता है और उसके फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप क्या है। नाउ ये हमारी फाइव Kingdom Classification यहाँ पे खत्म होती है। अगली क्लास से हम एक छोटी सी चीज के साथ ट्राई करेंगे, स्टार्ट करेंगे, एंड देन बेटा मैं आपको कराऊंगी यहाँ पे Kingdom Monera. It will take a little time, so ये हम पढ़ेंगे अगली क्लास में। सो आज के लिए इतना ही, bye bye and thank you.